नमस्कार, प्रणाम, जय हिंद। कैसे हैं भाई आप सभी? उम्मीद करता हूं सारे लोग स्वस्थ हो गए, मस्त हो गए, जबरदस्त हो गए। और जैसा आप सबको पता है दोस्तों कि आज का जो विषय है वो CDS के एग्जाम को लेकर मैं आप सभी के साथ जुड़ा हूं। विषय क्या है वो मैं आप सबको बताना चाहता हूं। देखो, अगर आप लोग चाहें defence adda से Preparation कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, आप चाहे किसी ऑफलाइन संस्था से तैयारी कर रहे हैं, आप चाहे सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, या आप किसी और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू अपनी पढ़ाई को जारी करे हुए हैं, तो मैं आपको बता दूं आप कहीं से भी Preparation कर रहे हो, लेकिन ये पांच वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाले हैं। आज मैं आपको CDS की तैयारी से रिलेटेड पांच वीडियो बताऊंगा और उन पांचों वीडियो के जो लिंक होंगे वो आपको कमेंट सेक्शन के अंदर और डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर देखने को मिल जाएंगे, जहां से इजीली आप उन पांचों वीडियो पर जा सकते हैं। हमको दो तीन चीजें समझना होगा यहाँ पर। सबसे पहली चीज कि क्यों मैं इन पांच वीडियो की बात कर रहा हूं कि कई बार क्या होता है कि हम CDS से रिलेटेड किसी ना किसी अपनी समस्या को लेकर अलग-अलग जगहों पे सर्च करते हैं, अलग-अलग जगहों पे लोगों से डिस्कस करते हैं और कई बार सही आंसर नहीं मिल पाता, क्योंकि यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो ओपन प्लेटफॉर्म है जिस पर आपका जो मन कर रहा है आप वो बनाकर वीडियो डाल सकते हो। और कई बार वो इन्फॉर्मेशन सही होती है, लेकिन बहुत बार वो इन्फॉर्मेशन गलत भी होती है। एक गलत इन्फॉर्मेशन किसी भी विद्यार्थी को एक गलत डायरेक्शन के लिए जगह ले जाकर खड़ा कर देती है। तो मैंने कोशिश की है कि CDS की एक जो विद्यार्थी पहले आज पहली बार CDS का नाम सुन रहा है और वो सोच रहा है मैं Preparation करूं, और एक ऐसा विद्यार्थी जिसके पास लास्ट अटेम्प्ट बचा हुआ है CDS का, उन दोनों के मन के अंदर जो सवाल उठते हैं CDS के एग्जाम्स को लेकर, उन सबके जवाब मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको दे पाऊं। इन पांच वीडियो के अंदर आपको यह भी पता चलेगा कि Preparation को शुरू कहां से करना है, यह भी पता चलेगा Preparation को कैसे करना है, यह भी पता चलेगा कि क्या पढ़ना है, और साथ ही साथ अगर मैं बात करूं तो आपको यह भी पता चलेगा कैसे पढ़ना है। वो सब कुछ मैं इस वीडियो के अंदर, इन पांचों वीडियो के अंदर आपको प्रोवाइड करने वाला हूं। तो वन बाई वन हम सारी वीडियोस पे चर्चा करेंगे, एक एक करके हम वीडियोस के बारे में जानेंगे और उनके <coughs> जो लिंक्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट के अंदर देखने को मिल जाएंगे, जहां से आप इजीली एक्सेस करके उन वीडियोस को देख सकते हो। तो आपको भटकने की आवश्यकता नहीं है, ये सारी की सारी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन के साथ मैं ये वीडियोस आपके लिए लेकर आया हूं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि पहला जो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है that is CDS exam क्या है। अगर हम बात करें, बहुत सारे से लोगों के मन में ये क्वेश्चन उठता है कि CDS exam क्या है, और खास करके आ, वो बच्चा जो हिंदी बेल्ट से आता है। मैं क्यों बोल रहा हूं, मैं आपको लिटरली एक चीज बताता हूं कि बहुत सारे से कॉन्वेंट स्कूल या फिर केवी स्कूल्स की बात करूं या सैनिक स्कूल्स की बात करूं, वहां स्टूडेंट डिफेंस एग्जाम्स को बहुत बारीकी से ऑब्जर्व करे हुए होते हैं स्टार्टिंग से ही, और उनको पता होती है उन चीजों के बारे में। लेकिन एक अगर हम बात करें, मैं अपनी बात करूं, मैं भी यूपी बोर्ड से पढ़ा हूं, तो बहुत सारे से एग्जाम्स ऐसे होते हैं जिनके बारे में नहीं जानते थे। और एक जो अभी ग्रेजुएशन कर रहा है या करके हटा है, जस्ट फाइनल ईयर में आया है या फिर अभी ग्रेजुएशन पास आउट हुआ है, उसको CDS के बारे में नॉलेज नहीं होती। तो एक डिटेल्ड वीडियो आपको मिलेगा जिसमें आपको ये पता चलेगा एक्चुअल में CDS exam है क्या, इसकी कंप्लीट जो एक इन्फॉर्मेशन है वो आपको इस वीडियो में मिलेगी, जो आपको डिस्क्रिप्शन में नंबर वन पर देखने को मिलेगी। साथ ही साथ कमेंट सेक्शन के अंदर भी इसका लिंक आपको नंबर वन पर देखने को मिलेगा। तो जिस किसी को भी इसके बारे में पूरी जानकारी चाहिए वो पहली वीडियो को देख सकते हैं। अब आते हैं सेकंड वीडियो की तरफ। जो दूसरा वीडियो है हमारा वो किस चीज पर बेस्ड होने वाला है। सेकंड वीडियो जो हमारा आता है that is called कि अगर हम बात करें CDS कौन कितने ऐसे लोग हैं जो CDS के एग्जाम को दे सकते हैं, दैट इज CDS की Age Limit क्या है और CDS का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मतलब एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होने वाली है। तो इस वीडियो में आप ये जान पाएंगे कि कौन-कौन से ऐसे विद्यार्थी हैं जो CDS के एग्जाम को दे सकते हैं, कितनी एज तक आप CDS के एग्जाम को दे सकते हैं। अगर आप, आ, अगर हम बात करें आईएमए के लिए जा रहे हैं, आईएनए के लिए जा रहे हैं, एएफए के लिए जा रहे हैं, ओटीए के लिए जा रहे हैं, तो क्या एज क्राइटेरिया पर्टिकुलर रहता है, क्या कोई एज रिलैक्सेशन होता है या नहीं होता है। साथ में एजुकेशन क्वालिफिकेशन, मतलब मैं फाइनल ईयर का स्टूडेंट हूँ तो क्या मैं इस एग्जाम को दे पाऊंगा, या फिर आ, मैं ग्रेजुएट, किससे ग्रेजुएट होना चाहिए, कितनी परसेंटेज होनी चाहिए, वो सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देखने को मिल जाएगी। वहीं आते हैं हम थर्ड वीडियो पर। ये वीडियो आपको सेकंड नंबर पर देखने को मिलेगी एलिजिबिलिटी वाली, आ, कमेंट में भी और डिस्क्रिप्शन में भी। थर्ड वीडियो आती है कि क्या पढ़ना है मुझे सर। Exam Pattern इसमें डिटेल में डिस्कस किया गया है कि आपका ओटीए का Exam Pattern क्या है, आईएमए, आईएनए, एएफए का Exam Pattern क्या है, इन दोनों को डिटेल में बारीकी से एनालाइज किया गया है। साथ ही साथ एग्जैक्ट syllabus के साथ आपको इसमें कनेक्ट किया जाएगा ताकि आपको यह पता चल पाए कि पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर आपको जाकर, पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अंदर आपको जाकर इस चीज को पढ़ना होगा। तो वो कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दे रखी है। अब क्या पढ़ना है, ये कहीं ना कहीं अगर हम बात करें कि एक्सपीरियंस स्टूडेंट जो पहले कभी CDS दे चुका है वो भली भांति इन चीजों को देखकर समझकर पढ़ सकता है, लेकिन एक ऐसा विद्यार्थी जो फर्स्ट टाइम एग्जाम की Preparation कर रहा है, या वो विद्यार्थी भी जो लास्ट टाइम CDS का एग्जाम दिया था लेकिन क्वालिफाई नहीं कर पाया था किन्हीं कारणों, बस वो Preparation को वैसे नहीं कर पाया था कि जिस तरीके से Preparation की जानी थी, तो उसके लिए भी एक आपको समाधान देखने को मिलेगा। दैट इज अगर हम बात करें तो एक पूरी की पूरी strategy कि आपको Preparation कैसे करनी है। Preparation की कंप्लीट strategy बिगिनर्स के लिए भी है ये, और उनके लिए भी है जो अभी एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर पाए और जिनको लगता है कि कुछ गलतियां पिछली बार हुई थी, उन गलतियों से कैसे उभार के खुद को आगे बढ़ाऊं, तो उनके लिए ये वीडियो रहेगा कि कहां से आपको पढ़ने की शुरुआत करनी है और इस टाइम को, टाइम पीरियड को कैसे यूटिलाइज करना है। तीन सितंबर को एग्जाम है तो कैसे उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड को यूटिलाइज करके मैं अपने स्कोर को बेहतर की तरफ ले जा पाऊं, स्कोर को बेहतर कर पाऊं। तो वो कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देखने को मिल जाएगी। बिगिनर्स के लिए वीडियो बहुत खास होने वाली है। आप इस वीडियो को देखेंगे, मैं डेफिनेटली बोलता हूं कि जितने भी लोग Preparation कर रहे हो, आप कोई वीडियो यहाँ देखो या मत देखो, बट इस वीडियो को जरूर देखना। ये फोर्थ नंबर पे आपको मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर इसका लिंक, और साथ में कमेंट बॉक्स में भी आ, अगर मैं बात करूं तो फोर्थ नंबर पर इसका, इसका लिंक आपको देखने को मिलेगा। डेफिनेटली अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो इस वीडियो को देखो और आप अपना ओपिनियन जरूर शेयर करना कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कैसा लगता है। इसके कमेंट बॉक्स में भी साझा कर सकते हो और इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी आप मुझे बता सकते हो। वहीं अगर मैं बात करूं, थोड़ा सा आगे चलते हैं, एंड द लास्ट वीडियो अगर हम बात करें that is your all FAQ। FAQ बोलते हैं फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस, मतलब इसके अलावा आपके मन के अंदर जितने प्रश्न CDS के एग्जाम से रिलेटेड बन सकते हैं, जितने प्रश्न बन सकते हैं, उन सभी प्रश्नों के उत्तर इस वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलेंगे, जो कॉमनली आपके कॉमनली प्रश्न। अब ऐसा नहीं कि आपको CDS को लेकर आप सोच रहे हो आउट ऑफ द बॉक्स सोच रहे हो, वो नहीं, जो कहीं ना कहीं एक कॉमन क्वेश्चन होता है जो हर किसी विद्यार्थी का, हर तीसरे विद्यार्थी का डाउट होता है, हर उस विद्यार्थी का डाउट होता है जो CDS को भी नया नया जाना है, तो उन सभी के मन के अंदर जितने भी प्रश्न होते हैं, कोशिश मैंने ये की है कि इसमें जो इंपॉर्टेंट आपके एफएक्यूज जितने भी मुझे विद्यार्थियों से ही मिले कमेंट बॉक्स के जरिए, गूगल गूगल फॉर्म्स के जरिए, उन सबको मैंने इस वीडियो के अंदर कवर अप किया है ताकि आपके सारे के सारे प्रश्नों के जवाब भी आपको मिल जाए। इस वीडियो को अगर आपको देखना है तो आप पांचवें नंबर पर जो लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन के अंदर और कमेंट के अंदर, आप उस पर क्लिक करके इजीली इस वीडियो को विजिट कर सकते हैं। तो ये पांच वीडियोस हैं और आप अपना एक फीडबैक जरूर शेयर किए करिएगा कि इन पांच वीडियो को एक साथ मैंने जो आपको प्रोवाइड करने की पूरी अपनी तरफ से कोशिश की है, तो ये इनिशिएटिव आपको कैसा लगा है। आप और एग्जाम्स के लिए भी ऐसा चाहते हैं कि हर एक क्वेश्चन का जवाब एक कोई ऐसा वीडियो मिला करे जिसमें हर एक वीडियो के लिंक आपको मिल जाए और जो भी आपकी समस्या आप उसका समाधान इजीली ढूंढ पाए। चलेगा तो thank you so much everyone, एक कोशिश है मेरी, होप सो आपको पसंद आएगी। जय हिंद सभी को, बाकी ऑल दी वेरी बेस्ट, लगे रहो अपनी Preparation को लेकर। Thank you so much everyone.